Hello and welcome to XY GROUP DEFENCE ACADEMY। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि praveen gurjar यानी कि air one air force rank one जिसके 66.25 मार्क्स आए हैं और ऑल इंडिया में जिसने टॉप किया है AIRFORCE में, XY ग्रुप में दोनों में ही, ठीक है, एक्स ग्रुप में उसने टॉप किया है ऑल इंडिया रैंक वन, ठीक है, एयर वन जिसका आया है, तो जिसके मार्क्स हैं इंग्लिश में 20 आउट ऑफ 20 और मैथ्स में 25 आउट ऑफ 25 एंड physics में 21.25, ठीक है। इस तरीके से तो controversy यहीं से स्टार्ट होती है। तो controversy क्या है कि सभी टीचर्स, जै, जैसा कि आप लोगों को पता होगा, पहले आईआईटी जी मेंस के लिए पहले लड़ाई होती थी स्टूडेंट्स की कि कोई टीचर या कोई इंस्टीट्यूट उनको ख़रीद लेता था, उसके बाद कहलवा दिया जाता था कि ये जो जो ये जो स्टूडेंट है वो हमारे यहाँ पढ़ा है। तो इसी तरीके से इस बार controversy हुई है AIRFORCE एयर वन, यानी कि AIRFORCE का एयर वन जो टॉपर है praveen gurjar, उसके ऊपर बहुत बड़ी controversy हो रही है, जिसके जिसके रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं कि क्या क्या कौन सही है और कौन गलत है, कौन सा टीचर सही है और कौन सा गलत है, कौन सही कह रहा है कौन गलत। तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि अभी अभी sanjeev thakur sir का एक वीडियो आया है जिसमें इंटरव्यू वो ले रहे हैं praveen gurjar का, ठीक है। praveen gurjar का जो इंटरव्यू ले रहे हैं उसमें क्या होता है कि तो उसमें जो praveen gurjar है वो बताता है कि मैंने कहाँ कहाँ से पढ़ाई करी उसके रिगार्डिंग। तो पहले से ही ये बच्चा जो है अब वो टॉपर है, तो इसने क्या है आईआईटी का जो प्री था वो भी क्लियर किया था, मेंस भी क्लियर किया था आई थिंक। तो इन्होंने <clears throat> इसमें क्या होता है कि praveen gurjar जो है पहले से ही टॉपर रहा है, तो इसने 2018 में भी आई थिंक इसने पास किया था, उससे पहले इसने एनडीए भी क्रैक कर चुका है, एनडीए तो जिसमें एसएसबी में बाहर हो चुका था, स्क्रीन आउट हो चुका था। और एयर वन यानी कि अब की बार इसका एयर वन आया है, इससे पहले भी इसने दो बार आईआईटी क्रैक किया था और इस एक बार इसने या दो बार इसने एनडीए क्रैक किया है, ठीक है। इसके बाद इसने AIRFORCE का भी दो बार एग्जाम ये दे चुका है, ठीक है। इस बार इसने पहले भी इसके आ, कुछ नंबर आए थे 48 समथिंग और उसमें ये जीडी आउट हो गया था, ठीक है। इस बार इसने काफ़ी अच्छी मेहनत करी, ठीक है, जिसमें ये बताता है कि कि इस बार मैंने जो मेहनत करी है वो sanjeev thakur sir के, यानी कि जो मैं मैथ में मैथ में सही था, फिजिक्स में भी सही था, क्योंकि मैंने किसकी तैयारी करी थी, आईआईटी की तैयारी करी थी, ठीक है। किसी ऑफलाइन कोचिंग में जाके इन्होंने आईआईटी की तैयारी करी थी। तो यहाँ पर बताते हैं कि संजीव जो ठाकुर सर हैं, ठीक है, उनकी इसने क्लासेस ली, लेकिन लेकिन controversy यहीं से स्टार्ट होती है कि ये बताता है कि sanjeev thakur sir की मैंने क्लासेस ली हैं और मैथ के रिगार्डिंग बताता है, मैथ के रिगार्डिंग बाद में पूछा जाता है तो बताते हैं कि जो the coach हैं, the coach ठीक है। The coach Neeraj Singh Baisla, Neeraj Singh Baisla the coach Unacademy में पढ़ाते थे, ठीक है। मैथ्स जो पढ़ाते हैं, इन्होंने आईआईटी क्रैक करा हुआ है, तो उसमें आईआईटीएन है ये भी, तो आईआईटीएन है neeraj singh baisla। तो इन्होंने बताया कि ये भी, यानी कि इनसे भी मैं पढ़ा हूँ, यानी कि मैंने ज़्यादा पढ़ाई तो नहीं, मैं पहले से ही टैलेंटेड था मैथ में, बट मैंने क्या इनके मॉक टेस्ट लगाए हैं काफ़ी अच्छा, जिससे मेरा स्कोर काफ़ी बेटर हुआ है। और sanjeev thakur sir की बताते हैं कि मैंने इनकी मैराथन, बहुत ज़्यादा मैराथन ली हैं, क्लासेस भी ली हैं, और इनकी मैराथन थी जो बारह दो बजे ख़त्म हुई थी एक बार, ठीक है, रात में, जो बारह घंटे की लगातार ग्यारह घंटे पचपन मिनट की जो लगातार मैराथन थी वो भी ली थी। जितनी मैराथन होती हैं सारी मैराथन मैंने ली हैं। उसके बाद उसके बाद ही controversy स्टार्ट होती है। तो एक वीडियो आता है neeraj sharma sir का, जिसमें वो कहते हैं कि ये जो स्टूडेंट है वो हमारे यहाँ इंग्लिश पढ़ा है, ये जो स्टूडेंट है praveen gurjar जिसकी air 1 आया है, ये हमारे यहाँ पर पढ़ा है इंग्लिश, बाकी इसने जीडी कहीं से भी किया हो हमें इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन ये हमारे यहाँ होकर गया है। यानी कि जो भी neeraj sharma, नीरज सर जो शर्मा जी हैं, उनका कहना है कि यहाँ से जो भी स्टूडेंट, यानी कि जो भी डिफेंस का स्टूडेंट निकल के जाता है वो neeraj sharma के यहाँ होकर ही जाता है, ठीक है। neeraj sharma sir से पढ़ता है एक बार, तब वो निकल के जाता है। तो उनका ये <clears throat> उसके बाद ये कुछ अपने लैपटॉप में अपने जो इनकी एक ऐप है कैरियर मंथन नाम से, तो उसकी जो कुछ रिकॉर्डिंग्स दिखाते हैं जिसमें बताते हैं कि ये जो स्टूडेंट है praveen gurjar, ये हमारे यहाँ पर भी इनरोल्ड है, यानी कि ये हमारे यहाँ पर भी एक्टिव है, ठीक है। तो ये इसने हमारे यहाँ से भी तैयारी करी है, यानी कि हमारे यहाँ भी पढ़ा है। बाकी बाद में कोई भी मुकर जाए, हमें किसी से भी वो नहीं है कि बाद में कोई भी मुकर जाए, लेकिन ये पहले हमारे यहाँ पे पढ़ चुका है। ये praveen gurjar, इसने यहाँ neeraj sharma sir के यहाँ पे इसने पढ़ाई करी है, हमारे यहाँ पढ़ाई करी है, इन्होंने कहा है, ठीक है। बाकी controversy होती है डिफेंस गुरु और the coach के बीच में, जिसमें वो बताते हैं कि डिफेंस गुरु जो हैं वो बताते हैं कि ये हमारे यहाँ भी पढ़ा है, ठीक है। वो कहते हैं कि हर जगह से पढ़ो, जहाँ से भी अच्छा कंटेंट मिले वहाँ से पढ़ो, ठीक है। the coach वा कोच ये मतलब जो हैं उनके ऊपर भी कुछ बोला है इन्होंने। उसके बाद controversy स्टार्ट होती है the coach और इनके बीच में, ठीक है। डिफेंस गुरु के इसके बारे में बताते हैं कि ये तो सब चूतिए हैं, बेकार है, हम तो पहले से ही कहते आ रहे हैं ये ख़राब है, मतलब बिल्कुल इनमें कोई सेंस ऑफ ह्यूमर नहीं है, या फिर का इन पढ़ाने की भी कोई टैलेंट नहीं है, कुछ भी नहीं है, ये बेकार हैं, ये हमसे बहुत पीछे हैं। तो इस तरीके की controversy इनके बीच में चल रही थी, ठीक है। बहुत सारी controversy, यानी कि आप लोगों को पता होगा कि जैसे ही आईआईटी जेईई मेंस इन सब का रिजल्ट आता है तो जैसे टॉपर भी जाते हैं, इसी तरीके से यहाँ पर भी हुआ है, ठीक है। तो अब आप लोगों को डिसाइड करना है कि किसकी बात सही है और किसकी नहीं है, ठीक है।